हेलो फ्रेंड्स मैं जया गुलेचा लाइटाउट सोल्च में आपका स्वागत करती हूँ आज मैं आपको जीबू सिंबल्स के बारे में बताना चाहूंगी जीबू सिंबल्स जो हैं इंजलिक सिंबल्स होते हैं और ये सिंबल्स इंजल्स ने डेबी आंस्टेट को healing session के दोरान दिये थे और उन्होंने meditation जब किया तो उस meditation के दोरान उनको और 88 तरह के symbols का पता लगा एंजल्स के थूँ जो life में हम life में अलग-अलग situations के लिए इन symbols को use कर सकते हैं जिससे कि हमारे life को हम थोड़ा easy बना सके सबसे अच्छी बात ये है कि इन symbols की सबसे अच्छी बात ये है कि यदि आपने रेकी नहीं भी सीखी है तो भी इन symbols को आप use कर सकते हैं इसके लिए किसी attainment की ज़रुवत नहीं है और इन symbols को use करके हम हमारे problems को heal कर सकते हैं जिवू symbols के बनाना कैसे बनाना है या फिर जहां आपको बॉड़ी में pain हो या तकलीफ हो तो उस area पे बना सकते हैं नहीं तो आप एक paper पे बना के sketch pants से बना सकते हैं या फिर paint करके paper पे या कपड़े पेंट करके रख सकते हैं फिर उसको चाहे तो आपके pillow के नीचे भी रख सकते हैं यह symbols इतने powerful हैं और angels ने इतने अच्छे दिये हैं हमें जिनसे इन symbols को बनाने मात्र से ही हमें angelic help मिलने लगती हैं इन symbols के अब जैसे यदि आपके life में आप तकलीफ में हैं या उदास हैं तो आप जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर यह happiness symbol है तो happiness symbol को यूज़ कर सकते हैं happiness symbol को यूज़ करने के लिए आप या तो इन symbols को यूज़ करने के लिए अलग-अलग colors भी होते हैं जिस किस color से आप color का pen या paint यूज़ करेंगे जिस से यह symbols ज़्यादा असर करेंगे आपको यह happiness का symbol यूज़ करना हो तो आप yellow या golden color यूज़ कर सकते हैं और इस तरह से symbol बना सकते हैं जिसमें आपको यहाँ से बनाने की शुरुआत करनी हैं और ऐसे करके यह draw करना इसको आप चाहिए तो आपके body पर बना सकते हैं left side, left hand, left pair पर या कहीं पर भी आप body के left side में बना सकते हैं और इंजल्स को प्रे कर सकते हैं कि यदि आप दुखी हो तो आप happiness आपको feel होए इंजल्स आपके यदि highest good में होगा तो वो definitely आपकी मदद करेंगे आपको happiness feel करने के लिए next symbol है forgiveness का यदि आप किसी के प्रती बहुत मन में द्वेश है या गुस्सा है किसी को आप माफ नहीं कर पा रहे हैं तो आप forgiveness का symbol बना सकते हैं इसके लिए color है blue color blue color का pen या paint या या यूज कर सकते हैं या color कोई भी तरीके का blue color यूज कर सकते हैं paper पे या आपके palm पे बनाने के लिए या फिर color करने के लिए blue color से आप ऐसे उपर से करके नीचे आप ड्रॉ करेंगे इस तरह से तो ये फोगिवनेस का सिंबॉल रहेगा फिर दूसरा है रिलीज सिंबॉल यदि आप बहुत ज्यादा स्ट्रेस में हो आप चाहते हैं कि आपका स्ट्रेस रिलीज हो या टेंशन रिलीज हो या आप कोई तकलीफ में हो पेन में हो रिलीज करना चाहते हूं तब भी आप ब्लू कलर यूज करके ये सिंबॉल ड्रॉ कर सकते हैं यहाँ से स्टार्ट करते हुए ऐसे ठीक है उसके बाद आता है प्रोस्पैरिटी का सिंबॉल यदि आपको फिनेंशली आप तकलीफ में प प्रोस्पैरिटी बनी रहे बरकत बनी रहे तो उसके लिए आप ग्रीन कलर का सिंबॉल यूज कर सकते हैं और ग्रीन कलर से यहां से स्टार्ट करते हुए ऐसे जिगजाग बनाना है और ऐसा करके आप प्रोस्पैरिटी का सिंबॉल बना सकते हैं फिर आता है अनलिमिटेड abundance का unlimited abundance भी आप green colors के use कर सकते हैं pen या color और इसमें भी same way आप उपर से h की तरह है ये कुछ symbol ऐसा जाके and then यहाँ पे तीन small lines है quotes के तरह तो इसको आप बना सकते हैं आप चाहें तो इसको बना के आप आपके जो भी sacred area है जहां आप काम करते हो आपके भगवायन कहर हो या फिर आप आपके पे कौपी के अंदर रख सकते हैं किसी या फिर आपके पाम पे बना सकते हैं पिलो के नीचे रख सकते हैं ऐसे अलग-अलग जगें जहां आप इन symbols का use कर सकते हैं और angels के help के through आपके life को easy और peaceful बना सकते हैं depending on आपके life की situations आप angels के अलग-अलग 88 symbols है उनमें से जो symbol आपको best suitable लग रहा हो वो आप बना सकते हैं यदि आपको इसमें detailed मदद चाहिए हो तो आप मुझे contact कर सकते हैं